बहुत पुरानी बात है, मगध राज्य में एक सोनापुर नाम का गांव था। उस गांव के लोग शाम होते ही अपने घरों में आ जाते थे और सुबह होने से पहले कोई भी घर के बाहर कदम नहीं रखता था। इसका कारण daaku angulimaal था। daaku angulimaal मगध के जंगलों की गुफा में रहता था। वह लोगों को लूटता था और जान से भी मार देता था। लोगों को डराने के लिए वह जिसे भी मारता उसकी एक अंगुली काट लेता और उन अंगुलियों की माला बनाकर पहनता, इसलिए उसका नाम अंगुलिमाल पड़ा। गांव के सभी लोग परेशान थे कि कैसे इस डाकू के आतंक से छुटकारा मिले। एक दिन भगवान गौतम बुद्ध उस गांव में आए। गांव के लोग उनकी आवभगत करने लगे। गौतम बुद्ध ने देखा कि गांव के लोगों में किसी बात को लेकर दहशत फैली है। तब गौतम बुद्ध ने गांव वालों से इसका कारण पूछा। ये सुनते ही गांव वालों ने अंगुलिमाल के आतंक का पूरा किस्सा उन्हें सुनाया। अगले ही दिन गौतम बुद्ध जंगल की ओर निकल गए। गांव वालों ने उन्हें बहुत रोका पर वह ना माने। Buddha को आते देख अंगुलिमाल हाथों में तलवार लेकर खड़ा हो गया, पर Buddha उसकी गुफा के सामने से निकल गए। उन्होंने पलटकर भी नहीं देखा। अंगुलिमाल उनके पीछे दौड़ा, पर दिव्य प्रभाव के कारण वो Buddha को पकड़ नहीं पा रहा था। थक हार के उसने कहा, रुको। Buddha रुक गए और मुस्कुराकर बोले, मैं तो कब का रुक गया हूँ, पर तुम कब यह हिंसा रोकोगे? अंगुलिमाल ने कहा, सन्यासी तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता? सारा मगध मुझसे डरता है। तुम्हारे पास जो माल है निकाल दो, वरना जान से हाथ धो बैठोगे। मैं इस राज्य का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति हूँ। Buddha जरा भी नहीं घबराए और बोले, मैं कैसे मान लूं कि तुम इस राज्य के सबसे शक्तिशाली इंसान हो? तुम्हें ये साबित करके दिखाना होगा। अंगुलिमाल बोला, बताओ कैसे साबित करना होगा? Buddha ने कहा, तुम उस पेड़ से दस पत्ते तोड़कर लाओ। अंगुलिमाल ने कहा, बस इतनी सी बात, मैं तो पूरा पेड़ उखाड़ सकता हूँ। अंगुलिमाल ने दस पत्तियां तोड़कर ला दी। Buddha ने कहा, अब इन पत्तियों को वापस पेड़ पर लगा दो। अंगुलिमाल ने हैरान होकर कहा, टूटे हुए पत्ते कहीं वापस लगते हैं क्या? तो Buddha बोले, जब तुम इतनी छोटी सी चीज को वापस जोड़ नहीं सकते तो तुम सबसे शक्तिशाली कैसे हुए? यदि तुम किसी चीज को जोड़ नहीं सकते तो कम से कम उसे तोड़ो तो मत। यदि किसी को जीवन नहीं दे सकते तो उसे मृत्यु देने का तुम्हें कोई अधिकार नहीं है। यह सुनकर अंगुलिमाल को अपनी गलती का एहसास हो गया और वह Buddha का शिष्य बन गया और उसी गांव में रहकर लोगों की सेवा करने लगा। आगे चलकर वह अंगुलिमाल बहुत बड़ा सन्यासी बना और अहिंसका के नाम से प्रसिद्ध हुआ। दोस्तों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि कोई भी इंसान कितना ही बुरा क्यों ना हो, वह बदल सकता है। दोस्तों, अंगुलिमाल बुराई का एक प्रतीक है और हम सब में छोटे बड़े रूप में कोई ना कोई बुराई होती है। जरूरत इस बात की है कि हम अपने अंदर की बुराई को पहचानें और उन्हें समाप्त करें।
दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।